Hello guys, first of all welcome to our channel D H D home. तो दोस्तों आज हम जिस घर के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका साइज़ है 12 फीट चौड़ा फ्रंट से और 30 फीट लंबा पीछे बैक साइड से। तो दोस्तों आज हम बताना चाहते हैं इस घर का जो साइज़ है अप्रोक्सीमेट 40 गज के एरिया में आता है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस घर की सारी की सारी डिटेल सिर्फ दो फ्लोर है, ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर। आप जानकारी पूरी लेने के लिए वीडियो को दोनों फ्लोर के लिए देख लें ताकि आपको डिज़ाइन अच्छे से समझ में आ जाए। दोस्तों ऐसी ही और भी वीडियोज़ इसी साइज़ में आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। अगर आपको नहीं मिलती हैं फिर भी कोई डिज़ाइन पसंद नहीं आता है तो अगर आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी, वहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके हमें अपने लिए घर का डिज़ाइन तैयार करवा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए देखना शुरू करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की डिटेल्स से। तो दोस्तों हम इसका सबसे पहले आपको फर्स्ट फ्लोर दिखा रहे हैं जो कि कुछ इस तरह की का फर्स्ट एंट्रेंस इसकी दिखाई देती है। आपको लेफ्ट में जो एक गेट दिख रहा होगा ये गेट सीढ़ियों के लिए है। मतलब अगर आपके बाहर से एंट्री रखते हैं सीढ़ियों के लिए तो बाहर से यहाँ से एंट्री हो सकती है, जिसमें आपकी तीन या चार पे सीढ़ियाँ लगाई है जिसकी हाइट के अनुसार उधर बनाया गया है। और साइड में आपको छः फीट चौड़ा गेट मिल जाता है जिसमें आपकी कंफर्टेबल आप आपको इतना बड़ा गेट काफ़ी कंफर्टेबल रहता है। दोस्तों इसके बाद एंट्रेंस में क्या है वो हम आपको ऊपर से दिखाते हैं। तो दोस्तों इस तरह की सीढ़ियाँ ये बनाई गई हैं तो कुछ इस तरह के, जिसमें आपको यहाँ से आपके मतलब तीन चार सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद थोड़ी सी हाइट मिलती है, उसके बाद आप सीढ़ियाँ अंदर की तरफ से जाती हैं। तो दोस्तों यहाँ के अगर सीढ़ियों की एंट्रेंस अगर बाहर से भी बिल्कुल हो सकती है, अगर आप चाहें तो इसको दरवाजे को इधर भी लगा के एक अलग से प्राइवेट मतलब प्राइवेट स्पेस बना सकते हैं, मतलब नीचे के ग्राउंड फ्लोर को। और दोस्तों सीढ़ियों के नीचे इसमें स्टेयर बाथरूम मतलब टॉयलेट बाथरूम इसी के नीचे बनाया गया है, जिसका मैं आपको साइज़ प्रॉपर दिखा देता हूँ कि इस तरह का दिखाई देगा। जहाँ पर पीछे की तरफ में हाइट कम है वहाँ पे आपकी टॉयलेट सीट कंफर्टेबली प्लेस की जा सकती है और साइड में आपके लिए पानी के नल वगैरह काफ़ी चीज़ें सेट करी जा सकती हैं। अब मैं आपको पीछे के कमरे का साइज़ बताता हूँ, वो है 12 फीट चौड़ा और 10 फीट लंबा। मतलब उसकी लंबाई जो है, मतलब आगे से जो चौड़ाई चौड़ाई तो प्लॉट की चौड़ाई में 12 फीट तो है ये कमरा चौड़ा है, और इसकी लेकिन इसकी जो लंबाई है वो है 10 फीट, मतलब 10 बाई 12 का ये आपको कमरा मिलता है। और इस पूरे प्लॉट की जो हाइट जो हमने रखी है, इस मकान के जो मकान जो है इसका घर की जो हाइट रखी है वो 10 फीट के करीब हमने रखी है। तो दोस्तों पीछे 10 बाई 12 का कमरा होने के बाद आपके पास आगे किचन मिल जाता है। किचन की जो लंबाई रखी है वो हमने साढ़े सात फीट रखी है, मतलब साढ़े सात फीट है, और चौड़ाई हमने इसकी साढ़े पाँच पाँच फीट रखी है। साढ़े पाँच बाई साढ़े सात फीट का ये किचन और आपको एक कमरे के साइज़ मैंने बता दिया है। इसमें आपकी वॉल साइड इंक्लूड है। उसके बाद पीछे की तरफ आपकी जो जगह होती है वो लगभग बारह फीट बचती है, मतलब जो स्टेयर का जो एरिया होता है वो बारह फीट की लंबाई में है। और दोस्तों ख़ास बात ये बता देता हूँ, जो फ्रंट की जो वॉल है, जो कि जो फ्रंट में जो वॉल होगी ये नौ इंच में ली गई है। जी हाँ दोस्तों, नौ इंच में इसलिए क्योंकि उसके यहाँ पे आपको कोई सहारा नहीं मिलता। रीज़नेबल इसलिए है कि रीज़न इसका ये है कि नौ इंच रखनी होती है क्योंकि वॉल हम अब यहाँ पे अगर बिम भी नहीं डालते, गेट होने के बाद छोटी सी दीवार रहती है, तो इसलिए आगे की साइड मतलब वॉल को आप नौ इंच रखें। और दोस्तों इस तरीके से आपका ग्राउंड फ्लोर कम्प्लीटली तैयार हो सकता है जो आप करते हैं। अब बढ़ते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर के ऊपर।
तो दोस्तों फर्स्ट फ्लोर्स में जब जैसे ही आपकी एंट्री सीढ़ियों से यहाँ से ऊपर की तरफ होती है तो दोस्तों एक चेंज ये किया गया, जो नीचे की तरफ जो जो किचन की जो चौड़ाई थी वो साढ़े सात फीट थी, वैसे ही हमने इसके ऊपर की तरफ किचन की जो चौड़ाई है वो छः फीट कर दी है। मतलब सॉरी लंबाई जो है वो सिर्फ छः फीट कर दी है, चौड़ाई वही है। मतलब साढ़े पाँच फीट चौड़ा तो किचन है ही, लेकिन इसकी जो लंबाई है वो छः फीट कर दी है। मतलब छः बाई साढ़े पाँच का ये ऊपर नीचे के हिसाब से काफ़ी छोटा है, मतलब काफ़ी छोटा नहीं है, मतलब उसके हिसाब से अगर देखें, क्योंकि हमारे इस पास जो सीढ़ियों के पास से निकलने के बाद जो जगह चाहिए होती है तो वो जगह आपको मिल जाती है। मतलब लगभग आपके पास तीन साढ़े तीन फीट की जगह मिल जाती है। उसके बाद जो पीछे की तरफ कमरा था सेम एज इट इज़ नीचे ग्राउंड फ्लोर का जो कमरा बनाया गया है वो ही का सेम टू सेम है। और दोस्तों ये काफ़ी कंफर्टेबल बड़ा कमरा है जिसमें आपको एडजस्टमेंट काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं, जिसमें आपको कमरे के सामने दिख रही होगी। तो दोस्तों इस तरीके से आपके पास कमरे कमरे में काफ़ी जगह मिल जाती है, मतलब दस बाई बारह की जो जगह होती है, जिसमें आपने आपको दिखाया है कि सारी तरह की चीज़ें आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। मतलब काफ़ी बड़ा कंफर्टेबल कमरा है। उसके बाद बाकी सारा आपका हॉल बच जाता है, लेकिन इसमें बाथरूम के लिए स्पेस नहीं था मेरे को, मेरे हिसाब से कहीं बनाने के लिए। तो दोस्तों उस बाथरूम को हमने छज्जे के ऊपर बना दिया है। जी हाँ दोस्तों, छज्जे को हमने साढ़े तीन फीट की चौड़ाई में रखा है, जिसमें आपका कंफर्टेबली आपका बाथरूम बनाया जा सकता है। दोस्तों वेंटिलेशन की हमने बाहर की तरफ एक छोटी सी विंडो छोड़ी है जो कि ऊपर की तरफ इसकी वेंटिलेशन के लिए काम करेगी। तो दोस्तों हमने यहाँ पर स्लाइडिंग डोर यूज़ किया है ताकि आपकी जगह कवर ना हो और किसी भी तरीके से आपका घर खूबसूरत दिखाई दे। तो ऊपर की बाउंड्री बनाने के बाद ये घर कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। और दोस्तों ऐसे ही लगभग आप इसको जितना चाहे उतने फ्लोर तक आप ऊंचा कर सकते हैं, वो आपके एरिए पे और आपके रिक्वायरमेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो दोस्तों ये घर का डिज़ाइन आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और ऐसी ही और भी वीडियोस आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी। और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर वो चाहते हैं कुछ और डिज़ाइन करवाना तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स मिल जाएंगी, वहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और अपने लिए घर का डिज़ाइन तैयार करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये वाली वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलते हैं।